हेलो अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं Adnan Khan. Welcome to my channel smart movies walk. आज हम रिव्यू करने वाले हैं डीसी की इस साल की most awaited movie the Suicide Squad. तो गाइस फाइनली इतने अरसे के बाद यार सालों के बाद मूवी थिएटर ओपन हुए हैं और the Suicide Squad Hindi plus English दोनों ही लैंग्वेज में इंडिया के अंदर ऑफिशियली रिलीज़ हुई है। तो गाइस मेरी किस्मत तो बहुत अच्छी है, मेरे यहाँ तो थिएटर पूरी तरीके से ओपन है और हर टाइम शो अवेलेबल है। लेकिन गाइस कुछ लोगों की किस्मत में नहीं है तो भाई क्या करा जाए। लेकिन अगर आपको देखना है तो आपको ट्रैवल करना पड़ेगा। दिल्ली में आकर मूवी देख लीजिए, दिल्ली में हर जगह पर ये मूवी लगी हुई है फाइनली ऑफिशियली हिंदी और इंग्लिश दोनों में। तो गाइस इतने दिनों बाद हॉल में मूवी देख के यार मज़ा ही आ गया कि ऐसा लग रहा था कि यार आप हमें हॉल पे मूवी देखने को मिलेगी नहीं, लेकिन इतने दिनों बाद पीसी से हटकर मूवी थिएटर बड़ी स्क्रीन पे और the suicide squad देखने में तो गाइस मज़ा ही आ गया। तो सभी कुछ बताएंगे आपको इस वीडियो में, तो वीडियो में अंत तक बने रहिए। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और नीचे दिए गए बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। उससे ये होगा कि हमारी वीडियो के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेंगे। तो गाइज इस मूवी में बहुत बड़े बड़े कैरेक्टर आपको नजर आने वाले हैं, जैसे कि इद्रिस एल्बा, john cena और अपनी हार्ली क्विन। तो गाइज स्टार्ट करते हैं कहानी से। तो कहानी पिछली बार की मूवी की तरह इस बार भी सुसाइड स्क्वाड टीम को तैयार किया जाता है, दो टीमों को बनाया जाता है और अपनी हार्ली क्विन को थोड़ी सी डाउन टीम में रखा जाता है और दूसरी तरफ इद्रिस एल्बा और john cena की टीम को तैयार किया जाता है। लेकिन गाइज मिशन के दौरान हार्ली क्विन वाली टीम के सारे मेंबर मारे जाते हैं और हार्ली क्विन इद्रिस एल्बा वाली टीम को ज्वाइन कर लेती हैं। तो गाइज पिछली बार की टीम स्क्वाड की तरह इस बार भी टीम स्क्वाड को एक सुसाइड वाला मिशन दिया जाता है जो उनको किसी भी तरीके से पूरा करना है। अगर नहीं पूरा करेंगे तो उनको मार दिया जाएगा। तो गाइज क्या सुसाइड स्क्वाड की टीम इस बार ये मिशन पूरा कर पाएगी या सुसाइड स्क्वाड की टीम मारी जाएगी, यही सब जानने के लिए आपको देखनी होगी the suicide squad. Guys अब बात कर लेते हैं डायरेक्शन की। तो डायरेक्शन यार क्या कमाल का डायरेक्शन दिया है इस बार। पिछली बार की मूवी तो बिल्कुल फ्रंट पे खड़ी होती हुई नज़र नहीं आती। अगर बात करें तो पिछली बार की जो पिछली मूवी जो वंडर वुमेन भी आई थी उस मूवी के मुकाबले में ये मूवी ज़बरदस्त डायरेक्शन से भरी हुई है। तो गाइज अब बात कर लेते हैं कि इस फिल्म के एक्शन के बारे में। तो गाइज क्या बताऊं आपको, इतना माइंड ब्लोइंग एक्शन इस मूवी में दिया गया है, क्या मारकाट मचाई है इस मूवी में, आपको देखते ही बनता है। अगर आप एक बार बैठ गए इस मूवी को देखने के लिए तो गाइज आपको हर एक एक्शन सीन इस मूवी का एंड तक याद रह जाएगा। अब बात कर लेते हैं सभी कैरेक्टर के परफॉर्मेंस की। तो गाइज पिछली मूवी जो आई थी john cena की, अभी हाल ही में रिलीज हुई है फास्ट एंड फ्यूरियस 9। तो फास्ट एंड फ्यूरियस 9 में उनको पूरी तरीके से वेस्ट किया गया। लेकिन अगर आपको john cena को अगर देखना है तो इस मूवी में देखिए, इस मूवी में उनको सही से इस्तेमाल किया गया और क्या कैरेक्टर उनको दिया गया, आप उनके फ़ैन हो जाएंगे पूरी तरीके से। और दूसरी तरफ बात करें इदरीस एल्बा की, तो इदरीस एल्बा अपने कैरेक्टर में अपना बेस्ट देते हुए नज़र आते हैं। और अपनी हार्ली क्विन की बात करें तो उनके तो क्या कहने, वो इतनी खूबसूरत, इतनी बोल्ड, इतनी ज़बरदस्त लगती हैं कि आपको उनसे मोहब्बत हो जाएगी। तो गाइज़ अब बात कर लेते हैं हमारे भारतीय क्रिटिक्स की कि क्रिटिक्स की क्या राय है इस मूवी के बारे में। तो गाइज़ हर क्रिटिक्स ने इसकी तारीफ़ की है, इसके एक्शन की, इसके डायरेक्शन की, इसके सभी कैरेक्टर के परफॉर्मेंस की सभी क्रिटिक्स ने तारीफ़ की है। अगर आप I am D B पर चेक करेंगे तो इसकी रेटिंग मिलेगी 7.9 की। अगर गाइज मेरी बात करें तो मुझे तो यार मज़ा ही आ गया हॉल पे देख के। अगर कोई मूवी हॉल पे देखना डिजर्व करती थी तो वो सिर्फ और सिर्फ the suicide squad थी। अगर मेरी बात करें कि मैं इस मूवी को क्या रेटिंग देना चाहूँगा तो गाइज मेरी रेटिंग रहेगी 10 आउट ऑफ 8 स्टार। इतनी ज़बरदस्त एक्शन, दमदार डायरेक्शन और दमदार एक्टिंग की मूवी है और इतनी बोल्ड, इतनी ज़बरदस्त खून खराबा इस मूवी में दिखाया गया है कि आपको मज़ा आ जाएगा। अगर गाइज आप कुछ हटकर देखना चाहते हैं तो ये मूवी आपके लिए है, आपको ये मूवी बिल्कुल भी मिस नहीं करनी चाहिए। अगर गाइज मैं टॉप 10 मूवीज़ की बात करूं डीसी की तो ये उस लिस्ट में शामिल होती है और सिर्फ इसकी वजह है इसका दमदार एक्शन, माइंड ब्लोइंग खून खराबा, दमदार एक्टिंग और दमदार डायरेक्शन, और उसके साथ साथ इसकी कहानी भी पिछली मूवी के मुकाबले में बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त है। तो गाइज अगर आप डीसी के फ़ैन हैं तो आपको ये मूवी ज़रूर देखनी चाहिए। तो इस टाइम ये हॉल पर लगी हुई है, बहुत दिनों बाद ऐसा मौका मिला है कि पेंडेमिक की सिचुएशन के बाद आप जाकर अपना टाइम पास थिएटर में कर सकते हैं। तो ये आपके लिए बिल्कुल एक फुल्ली एंटरटेनमेंट मूवी है जो आपको ज़रूर और ज़रूर देखनी चाहिए। अगर गाइज आपको मेरा रिव्यू ज़रा भी पसंद आया तो कमेंट सेक्शन में नीचे लिखकर जरूर बताएं। अगर आपने ये मूवी देख ली है तो ये भी बताएं कि आपको ये मूवी कैसी लगी। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और नीचे दिए गए बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, जिससे ये होगा हमारी वीडियो के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेंगे। आप देख रहे थे Smart Movies Walk, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए कीप वॉचिंग।